सो, नमस्कार सभी लोगों को, मेरा नाम है करमवीर जडेजा और मैं आपका स्वागत करता हूँ SimpleCse में। और ये है मेरा एल्गोरिदम कोर्स और आज हम पढ़ने वाले हैं Time Complexity. ये है लेक्चर नंबर वन और आज हम Time Complexity पढ़ने वाले हैं। तो कोई भी इंसान अगर सेमेस्टर की प्रिपरेशन कर रहा है या फिर प्लेसमेंट्स फोड़ना चाहता है या फिर एल्गोरिदम्स में अपनी पकड़ बनाना चाहता है, क्योंकि एल्गोरिदम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्स है कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग का, या फिर कॉम्पिटिटिव प्रोग्राम की तरफ से पढ़ना है, क्योंकि प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स आपके अंदर होनी चाहिए। As a computer engineer you have to be a problem solver, a good problem solver आपको होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं एल्गोरिदम्स लेके आया हूँ। इसकी प्री रिक्विजिट है कि आपको एक लैंग्वेज आनी चाहिए और डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिदम्स आना चाहिए। लेकिन क्योंकि इस चैनल का नाम SimpleCse है, तो अगर आपको नहीं भी आती कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं आपको साथ साथ में जितनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज रिक्वायर्ड है उतनी भी सिखा दूंगा। और अगर आपको डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिदम्स की भी अगर नॉलेज नहीं है, डेटा स्ट्रक्चर्स के एल्गो डेटा स्ट्रक्चर्स की अगर आपको नॉलेज नहीं है तो वो भी आपको मैं सिखा दूंगा, जो भी हमारे डेटा स्ट्रक्चर्स आएंगे। अगर आपके पास नॉलेज है लैंग्वेज की, हम सी प्लस प्लस यूज़ करने वाले हैं, और डेटा स्ट्रक्चर की, तो एक एडवांटेज है आपके पास। लेकिन जिनको इन दोनों की नॉलेज नहीं है वो कृपया करके कोई चिंता ना करें। अगर आपको अगर आपको सीखना, अगर मन से आपको सीखना है तो आप दोनों चीज़ सीख सकते हैं, सी प्लस प्लस सीख सकते हैं, डेटा स्ट्रक्चर सीख सकते हैं और फिर आप एल्गोरिथम कोर्स में आ सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास टाइम बहुत कम है और आपको एल्गोरिदम्स क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, डेटा स्ट्रक्चर्स और लैंग्वेज इतनी इंपॉर्टेंट है, लेकिन एल्गोरिथम्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि it is a step by step process, तो आपको प्रॉब्लम सॉल्व करनी है और यही मैटर करेगा। तो आप अगर नहीं भी सीखते हैं और इस प्लेलिस्ट में एंटर हो जाते हैं तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि एल्गोरिथम सीखने के लिए आपको जितना डेटा स्ट्रक्चर्स आना चाहिए और जितनी भी लैंग्वेज आनी चाहिए वो आपको मैं सिखा दूंगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आप कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग अच्छे से कर सकते हैं और आप प्लेसमेंट्स भी अच्छे फोड़ सकते हो। सेमेस्टर एग्जाम में तो आप किल कर ही सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम स्टार्ट करने वाले हैं लेक्चर नंबर वन जो कि है Time Complexity के ऊपर। तो सबसे पहले मैं इंट्रोड्यूस करता हूँ कि भाई Time Complexity होती क्या है। सो हम स्टार्ट करते हैं बिगिनिंग। अगर चैनल को subscribe नहीं किया कर दीजिए। SimpleCse आपके लिए सी एस में बहुत ही आसान बनाने वाला हूँ, जितना आसान कि आपने ए बी सी भी नहीं सीखा होगा। सो भरोसा रखिए मेरे अंदर और आपके अंदर, आप कर सकते हैं, कर सकते हैं, कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा Time Complexity. तो यहाँ पे Time Complexity, अब Time Complexity क्या होती है, तो यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा कि इसकी प्री रिक्विजिट क्या है। जैसे आप कोई भी एक चीज़ बनानी है, फॉर एग्जांपल जैसे मेरे को एक चाय बनानी है, ठीक है, मेरे को एक चाय बनानी है, ठीक है, तो for example a person A है, अ पर्सन बी है और पर्सन सी है, ठीक है, तीनों की तीनों एक लिस्ट बना के आते हैं कि चाय कैसे बनानी है।
चाय कैसे बनानी, इन्होंने पूरा एक लिस्ट बना दिया। फॉर एग्जांपल एक बी पर्सन है, उसने भी एक लिस्ट बना दिया स्टेप्स लेके कि भाई पहले मैं ये करूँगा, बाद में ये करूँगा, दूध डालूँगा, फिर शक्कर डालूँगा, ये चीज़ डालूँगा। तीसरा करेगा कि नहीं पहले मैं पानी गर्म करूँगा, फिर चाय शक्कर सब कुछ डालूँगा, फिर आखिरी में दूध डालूँगा। ये बोलता है कि मैं पहले दूध डालूँगा, ये बोलता है कि सबसे पहले मैं पानी डालूँगा, फिर उसमें सब, फिर उसको उबलने दूँगा और फिर उसमें सभी अलग अलग चीज़ डालूँगा। फॉर एग्जांपल ये तीनों जो है तीन अलग प्रोसीजर लेके आए। अब मैं किस बेसिस पे चेक करूँगा? सबसे पहले चेक करूँगा कि चाय अच्छी कौन बना रहा है, फिर चेक करूँगा, सबसे पहले मैं चेक करूँगा कि क्या चाय बन रही है, फिर मैं चेक करूँगा कि सबसे अच्छी चाय कौन बना रहा है, फिर मैं चेक करूँगा कि सबसे जल्दी चाय कौन बना रहा है। तो ये तीन क्राइटेरिया है हमारे लिए, ठीक है। तो इन तीनों पे मैं चाय को जज करूँगा और ए बी सी तीनों की प्रोसीजर को जज करूँगा। वैसे ही अगर आपको मैं दूसरा एग्जांपल दूं तो दूसरा एग्जांपल में मैं आपको बता सकता हूँ कि फॉर एग्जांपल कि आपके पास तीन गाड़ी है, for example three cars you have, आपके पास तीन कार है और कार्स में आपके पास क्या है कि सबसे पहली कार है आपके पास कि सबसे पहले आपके पास एक, एक रेसिंग कार है, फिर आपके पास एक नॉर्मल कार है और फिर आपके पास एक ओला है, ओला कैब बुक है, ठीक है। आपके पास रेसिंग, रेसिंग कार है और फिर आपके पास एक नॉर्मल कोई भी एक फॉर एग्जांपल एक ह्युंडई है, ह्युंडई है, फिर आपके पास एक ओला कैब है, ठीक है। मैं आपको बता दूँ तो रेसिंग कार आपको क्या होगा कि स्पीड ज़्यादा देगी और कॉस्ट भी ज़्यादा करेगी, ठीक है। जबकि ह्युंडई है आपको स्पीड ठीक ठाक दे देगी और कॉस्ट भी ठीक ठाक करेगी। जैसे ओला है तो ओला आपको, ओला आपको फॉर एग्जांपल कि आपको अगर ओला यूज़ करना है तो ओला आप कब यूज़ करोगे, जब आपको स्पीड भी उतनी नहीं चाहिए और आपको कॉस्ट भी कम चाहिए। आपके लिए स्पीड भी मैटर नहीं करती और यहाँ पे आपकी स्पीड लीनियंट मैटर करती है और कॉस्ट भी आपको कम चाहिए क्योंकि आपके पास उतना, उतना कैपेसिटी नहीं है, क्योंकि आपको उतना फास्ट परफॉर्मेंस आपको उतना इंपॉर्टेंट नहीं है एल्गोरिथम का, तब आप ये दोनों चीज़ यूज़ कर सकते हो। लेकिन जब आप, लेकिन जब आपको स्पीड और कॉस्ट दोनों चाहिए, आपके लिए स्पीड मैटर करता है rather than cost. When speed is greater needed before the cost, ठीक है, तब आप कोई अलग एल्गोरिथम की चॉइस करोगे। जब आपको स्पीड भी लीनियंट चाहिए और कॉस्ट भी कम चाहिए तो आप अलग, अगर आपको स्पीड मिनिमल चाहिए और मतलब स्पीड अच्छी मतलब ऐसे एक नॉर्मल चाहिए और कॉस्ट आपको कम थोड़ा चाहिए तो भी आपकी एक अलग चॉइस होगी। तो इन सब चीज़ जो मैंने आपको बताया उनमें से मैं आपको बताना क्या चाहता हूँ कि आपको बताना चाहता हूँ कि एल्गोरिथम क्या है। एल्गोरिथम कुछ भी नहीं है, बड़ा हुआ बना के रखा है कि एल्गोरिथम बहुत ही कॉम्प्लेक्स चीज़ है। एल्गोरिथम कुछ भी नहीं है, आपके पास एक प्रॉब्लम है, आपको आप उसका स्टेप बाय स्टेप आपके हिसाब से सॉल्यूशन निकाल के लाओ तो उसे कहते हैं एल्गोरिथम्स। तो कोई भी एक प्रॉब्लम ए है उसको सॉल्व करने के लिए अगर मैं दस जनों को बुलाऊं तो दस जने अगर अलग-अलग तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो मेरे को इनमें से एक चूज करना है एल्गोरिदम कि मैं कौन सा एल्गोरिदम यूज करूँ कि मेरा जो प्रॉब्लम है वो अच्छे से सॉल्व हो सके। तो उसका one of and most important criteria है Time Complexity. तो एल्गोरिदम्स अगर कोई भी, जैसे कोई भी कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग या फिर कोई भी कंपनी होती है तो उसके पास daily new and new customers add होते हैं, daily new and new software में अपडेट्स आते हैं, बनाने होते हैं, या फिर कोई प्रॉब्लम कोई भी एक कस्टमर ने फीडबैक दिया है वो आई तो वो सॉल्व करना पड़ता है। तो एक ही प्रॉब्लम के लिए थाउजेंड्स और थाउजेंड्स ऑफ एल्गोरिदम्स हम लगा सकते हैं, या फिर thousands and thousands of way हमारे पास हो सकते हैं, मिनिमम दो तीन तो वेज होंगे ही होंगे। तो उसमें अगर मेरे को जज करना है कि कौन सा एल्गोरिदम अच्छा है या कौन से स्टेप या कौन सा रूटीन अच्छा है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का, तब one of the criteria and most important criteria मैं यूज करूंगा Time Complexity, कि मैं सभी एल्गोरिदम की Time Complexity कैलकुलेट करूंगा और फिर उनके बेसिस पे जज करूंगा कि कौन सा एल्गोरिदम अच्छा है, तो वो एल्गोरिदम मैं लगा के एक प्रॉब्लम सॉल्व करूंगा। तो हमारा एंड रिजल्ट हो गया कि हमें एक प्रॉब्लम सॉल्व करनी है और एल्गोरिदम बहुत सारे हैं, तो इन सबको जज करने के लिए एक फैक्टर मेरे पास हो गया, वो है Time Complexity. तो इसको मैं यूज करके सभी एल्गोरिदम की परफॉर्मेंस के बारे में बता सकता हूँ। तो ये था बेसिक इंट्रोडक्शन का Time Complexity में, और थोड़ा डेप्थ में जाएंगे सेकेंड वीडियो में। So till then stay tune और subscribe करें मेरी चैनल को। थैंक यू, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।